हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ किरण। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गोभी की बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। gobhi ki sabzi तो हम अक्सर बनाते रहते हैं, लेकिन एक बार इस तरह से आप gobhi ki sabzi बनाकर देखिए, ये तरीका आपको बहुत पसंद आएगा और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इस सुपर टेस्टी gobhi ki sabzi यानी गोभी की कोफ्ते की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने अपनी किचन गार्डन से फूल गोभी ले लिया है। आप देख सकते हैं मेरे किचन गार्डन में कितनी बढ़िया फूल गोभी तैयार हुई है। अब चलते हैं किचन में। इसे एक से दो बार अच्छे से धो लिया है और अब इसके हम फ्लोरेट्स यानी फूल को तोड़कर या काट कर अलग कर लेते हैं। इस रेसिपी में हम डंठल का यूज़ नहीं करेंगे, बस हमें इसके फूल का ही यूज़ करना है। इसे कट करने के बाद इसे क्लीन करने के लिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन में गर्म पानी ले लिया है और उसमें एक चम्मच नमक डालकर इसमें गोभी को डाल देंगे और 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे जो इसमें कीड़े वगैरह होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे और गोभी अच्छे से क्लीन हो जाएगी। अब ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए मिक्सर जार में मैंने तीन प्याज हैं जिसे रफली चॉप कर लिया है, उसे ऐड कर लेते हैं। और दो मीडियम साइज़ टमाटर को भी रफली चॉप कर लिया है, उसे ऐड कर लेते हैं। और तीन से चार हरी मिर्च हैं जिसे मैंने तोड़ के डाला है, और लहसुन और अदरक को भी ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे दो चम्मच खसखस यानी पोस्ता दाना को मैंने दस मिनट पहले पानी में भिगा दिया था। अब ये अच्छे से फूल गए हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह पे काजू का यूज कर सकते हैं। और सबको एकदम बारीक पीस लेंगे। और इधर गोभी को मैंने पानी से निकाल के इसे तीन से चार बार अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस में जो मीडियम साइज़ के होल होते हैं उसी से मैंने गोभी को ग्रेट किया है। इसे बहुत ज़्यादा महीन वाले होल से ग्रेट नहीं करना है। और इसी तरह सारी गोभी को मैंने ग्रेट कर लिया है और इसके डंठल को हटा दिया है। इसे सब्जी में यूज कर लेंगे। और अब गोभी में एक चम्मच नमक मिक्स कर लेंगे और इसे 10 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे होगा ये कि गोभी में जो पानी होगा वो अलग हो जाएगा। और 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि गोभी से पानी अलग हो गया है और गोभी पहले से सॉफ्ट भी हो गई है। और इसे अब हम एक कपड़े में लेके इसे निचोड़ कर इसका सारा पानी निकाल देंगे। ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हम इसके कोफ्ते बनाने वाले हैं और इसमें अगर पानी ज़्यादा रहा तो इसमें हमें बेसन ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा और फिर हमारे कोफ्ते अच्छे नहीं बनेंगे। पर इसे एकदम निचोड़ भी नहीं देना है, इसमें थोड़ी नमी रहनी चाहिए। देखिए इसमें कितना पानी निकला है। हम इसे फेंकेंगे नहीं, इसका यूज हम ग्रेवी में कर लेंगे। और अब मैं गोभी को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। उसमें दो बारीक कटी हरी मिर्च और बारीक कटी हरी धनिया, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च को ऐड किया है मैंने।
एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और लगभग आधी छोटी चम्मच मैगी मसाला का यूज किया है मैंने यहाँ पे। और यहाँ पे चार टेबल स्पून बेसन लिया है मैंने, उसे भी ऐड कर लेती हूँ। थोड़ा सा बेसन बचा दिया है मैंने, अगर बाद में ज़रूरत लगेगी तो उसे भी ऐड कर लूँगी। और फिर अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। कोफ्ते का मिक्सचर तैयार। और अब कोफ्ते बना लेते हैं। तो उसके लिए हाथों में पानी लगा लेंगे और फिर इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेके लगभग नींबू की साइज़ का, मैंने यहाँ पे बहुत छोटे छोटे ही कोफ्ते बनाए हैं। और इसके गोल गोल कोफ्ते बाल्स बना लेंगे। आप अपनी इच्छा अनुसार थोड़े बड़े कोफ्ते भी बना सकते हैं। देखिए कितने परफेक्ट बाल्स बने हैं। और इसी तरह से सारे कोफ्ते बॉल्स बना लेंगे और फिर उसे फ्राई कर लेंगे। और देखिए अब सारे बाल्स बना लिए हैं। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और तेल भी मीडियम गरम होना चाहिए। फिर एक एक करके हम इसमें कोफ्ते डाल देते हैं। बहुत हाई फ्लेम पे हम कोफ्ते को फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो उससे इसके ऊपर की लेयर तो ब्राउन हो जाएगी, लेकिन ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और इसे तुरंत ही टच न करें, ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये टूटने लगेंगे। इनके ऊपर हल्का हल्का ऊपर से तेल डालते रहें ताकि इनके ऊपर की लेयर भी पक जाए। जब ये नीचे से थोड़ा सिक जाएँगे फिर हम सावधानी से इन्हें एक एक करके पलट लेंगे। फिर ऐसे ही इन्हें अलटते पलटते हम इन्हें जब तक कि ये सुनहरे नहीं हो जाते, यानी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं, तब तक पका लेंगे। कोफ्तों को फ्राई होने में पाँच से सात मिनट का टाइम लगता है। और देखिए अब कोफ्ते गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। आप इन्हें ऐसे भी किसी चटनी के साथ खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत बढ़िया लगते हैं। देखिए हमारे कोफ्ते कितने सॉफ्ट बने हैं। और अब ग्रेवी बना लेते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई से तेल कम कर दिया है मैंने। अब कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल रह गया है और उसमें दो तेज़ पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी और एक बड़ी इलायची को तोड़ के डाला है मैंने और आधी छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड कर लेते हैं। और अब इसमें प्याज टमाटर के पेस्ट को ऐड कर लेते हैं, जो कि हमने पीस कर रखा था। और अब ग्रेवी में अच्छे कलर के लिए इसमें आधी छोटी चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर को ऐड कर लेते हैं। और अब इसकी भुनाई हम अच्छे से करेंगे, क्योंकि हमने इसमें प्याज टमाटर वगैरह सब कच्चा ही पीसा है। तो इसमें ज़रा सा भी कच्चापन रहेगा तो हमारी सब्ज़ी का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मसाले जितने अच्छे से भुनेंगे सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनती है। और इसे हम कवर करके दो से तीन मिनट तक पका लेते हैं, इससे ये जल्दी से भुन जाएँगे।
तीन मिनट बाद ढक्कन उठाया मैंने और आप देख सकते हैं इसमें से तेल सेपरेट होने लगा है और ये अच्छे से भुन गया है। अब इसमें कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डाल देते हैं और आधी छोटी चम्मच सब्ज़ी मसाला और आधी छोटी चम्मच किचन किंग मसाला ऐड किया है मैंने। और इसमें आधी छोटी चम्मच ही मैगी मसाला ऐड कर लेते हैं। और ये मसाले जले नहीं, इसलिए इसमें पानी डाल देते हैं। ये वही पानी है जो मैंने गोभी से निकाला था। और यहाँ पे आधी कटोरी दूध की मलाई है जिसे फेंट कर मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। आप इसकी जगह पर क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फ्रेश दही जो खट्टी ना हो उसका भी यूज यहाँ पे कर सकते हैं। और इसे डालते समय गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दें और इसे लगातार चलाते रहें जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता है। इसे दो मिनट के लिए ढक के पका लेते हैं और दो मिनट बाद चेक करेंगे, हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें पानी ऐड कर लेती हूँ और अब इसमें एक गिलास गर्म पानी ऐड किया है मैंने। कोफ्ते की ग्रेवी को हमेशा पतली ही रखें, क्योंकि जब हम इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे तो वो बहुत ही तेज़ी से ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और अब इसमें आधी छोटी चम्मच नमक ऐड किया है मैंने। नमक हिसाब से ही डालें, क्योंकि मैगी मसाला में भी नमक होता है और कोफ्तों में भी नमक है। और अब ग्रेवी में उबाल आ गया है, इसमें अब कोफ्ते ऐड कर लेते हैं। और कोफ्तों को ग्रेवी में बस दो मिनट के लिए पकाएंगे, क्योंकि कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट हैं, ये टूटने लगेंगे। और अब इसके ऊपर फ्रेश धनिया स्प्रिंकल करेंगे और इसे कवर करके हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे एक मिनट बाद सर्व करेंगे। आप इसके साथ पूड़ी, पराठा, रोटी, चावल, पुलाव किसी के साथ भी सर्व करें, ये सबके साथ ही अच्छे लगते हैं। आप इसे ट्राई अवश्य कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye, take care.